Hello everyone, welcome back to my channel. तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि सर्दियाँ तो आ चुकी हैं और सर्दियों में सबसे ज़्यादा मन करता है कड़क चाय पीने का। तो चलो आज बनाते हैं चाय। गरम चाय की प्याली हो, उसको पिलाने वाली हो। तो चाय बनाने के लिए हम सबसे पहले ले लेंगे पतीले में पानी और उसको अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे पानी को। जब पानी उबलने लगे तो हम उसमें ऐड करेंगे चाय पत्ती। इसको अच्छी तरह उबलने देंगे। इसके साथ ही हम डाल देंगे अदरक। मैंने कद्दूकस कर लिया, आप कूट भी सकते हो अदरक को। इसी के साथ हम डाल देंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर भी। ये छोटी इलायची पाउडर है। अब हम इन्हें अच्छी तरह उबलने देंगे। दो दो से तीन मिनट तक हम इन्हें अच्छी तरह पका लेंगे। इसमें डाल देंगे साथ में चीनी। अगर आप शुगर फ्री फ्री पीना चाहते हो तो आप चीनी ऐड ना करें। लेकिन चाय का मज़ा तो चीनी के बिना कहाँ। जैसे ये उबलने लग जाए तो अब हम इसमें आधा कप दूध ऐड कर देंगे। अब इसे भी हम अच्छी तरह पका लेंगे। इसे उबाल आने तक पकाएँगे और उबाल आने के बाद गैस सिम करके दो तीन, दो से तीन मिनट और पकाएँगे। तो लीजिए, कड़क चाय बन के तैयार है। इसमें उबाल आ गया है और उबाल आते मुँह में पानी भी आ गया है। तो चलिए अब इसे हम छान लेते हैं कप में। तो लीजिए गर्मा गर्म चाय तैयार है। लीजिए साथ में पकौड़े या समोसा जो भी आप खाओगे और लीजिए आनंद गरम गरम चाय का। Thanks for watching my video. Please like, comment and share.